Oppo A59 Vivo Y28 कौन सा फ़ोन आपके नीड के अकॉर्डिंग बेहतर रहेगा तो जानते हैं इस वीडियो के अंदर।
चलिए शुरू करते हैं।
सबसे पहले बात करेंगे डिज़ाइन की, तो दोनों ही फ़ोन के अंदर हमें प्लास्टिक बॉडी डिज़ाइन देखने को मिलती है। यहाँ पर थिकनेस भी दोनों की तकरीबन सेम ही देखने को मिल जाएंगी हमें। वेट की बात करेंगे तो Oppo 59 187 ग्राम का हमें देखने को मिलता है और Vivo Y28 186 ग्राम का हमें देखने को मिल जाता है। फ़ोन के अंदर दोनों ही फ़ोन में दो कलर्स देखने को मिल जाएंगे, ब्लैक और गोल्ड कलर Oppo 59 में और Y28 के अंदर हमें पर्पल और एक्वा कलर दोनों देखने को मिल जाते हैं। तो डिज़ाइन के मामले में दोनों ही फ़ोन तकरीबन सेम ही है। अगर आप देखेंगे बैक साइड से जो फिनिशिंग है वो फिनिशिंग हमें थोड़ी चेंज देखने को मिलती है दोनों ही फ़ोन के अंदर। और अब बात करते हैं नेटवर्क और सिक्योरिटी की, तो दोनों ही फ़ोन के अंदर हमें डुअल सिम देखने को मिल जाएंगे। दोनों ही ऐसे two G, three G, four G, five G work करेंगे। वाईफाई का भी सपोर्ट देखने को मिल जाएगा। दोनों ही फ़ोन के अंदर हमें फिंगरप्रिंट और फेस अनलॉक दोनों ही देखने को मिल जाएंगे। डिस्प्ले की बात करेंगे तो यहाँ पर दोनों ही फ़ोन के अंदर I P S L C D screen देखने को मिल रहा है। डिस्प्ले साइज़ हमें एक्यूरेट सेम देखने को मिल रहा है, 6.56 इंचेस का हमें डिस्प्ले देखने को मिल जाएगा। पी पी आई भी यहाँ पर टोटल सेम दिया गया है, 269 का हमें पी पी आई देखने को मिल जाएगा। अगर हम बात करेंगे रिफ्रेश रेट की, तो दोनों ही फ़ोन के अंदर हमें 90 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट देखने को मिल रहा है। ब्राइटनेस की बात करेंगे तो Oppo A59 के अंदर में 480 का ब्राइटनेस लेवल देखने को मिल जाता है। वही बात करेंगे हम Vivo Y28 के अंदर, तो यहाँ पर हमें 840 का ब्राइटनेस देखने को मिलेगा। तो डिस्प्ले की जो क्लैरिटी रहेंगी ये आपको Vivo Y28 में काफ़ी अच्छी देखने को मिल जाएंगी। बाकी डिस्प्ले के मामले में दोनों में फ़ोन सेम रहेंगे। बात करते हैं परफॉर्मेंस की, तो दोनों ही फ़ोन के अंदर में MediaTek Dimensity 6020 का प्रोसेसर दिया गया है, ऑक्टा कोर 2.2 गीगाहर्ट्ज़ का। फैब्रिकेशन की बात करेंगे दोनों ही फ़ोन 7 नैनोमीटर के ऊपर बेस दिए गए हैं। रैम टाइप की बात करेंगे तो L P D D R four X का रैम हमें देखने को मिल जाएगा। तो प्रोसेसर के मामले में दोनों ही फ़ोन हमें सेम देखने को मिल रहे हैं यहाँ पर। बात करेंगे बैटरी डिपार्टमेंट की, दोनों ही फ़ोन के अंदर हमें पाँच हज़ार एम एच की बैटरी देखने को मिल जाएंगी। मेन जो डिफरेंट आएगा oppo के अंदर 33 वाट का चार्जर देखने को मिलेगा और vivo के अंदर हमें 15 वाट का चार्जर देखने को मिल जाएगा। U S B type C का सपोर्ट देखने को मिल जाएगा, U S B O T G B का सपोर्ट देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर बात करेंगे कैमरा डिपार्टमेंट की, तो जो यहाँ पर मेन कैमरा देखने को मिलेगा Oppo A59 के अंदर, यहाँ पर हमें 13 मेगापिक्सल का कैमरा देखने को मिल रहा है। वहीं बात करेंगे Vivo Y50 के अंदर, यहाँ पर हमें 50 मेगापिक्सल का कैमरा देखने को मिल जाएगा। दोनों ही फ़ोन के अंदर एलईडी फ्लैश सपोर्ट देखने को मिल जाएगा। सेल्फी कैमरे की बात करेंगे तो 8 मेगापिक्सल का हमें सेल्फी कैमरा देखने को मिल जाता है। तो कैमरे के मामले में vivo का फ़ोन थोड़ा बेटर रहने को देखने को मिल जाएगा हमें, क्योंकि 50 मेगापिक्सल का हमें रियर कैमरा देखने को मिल रहा है। ऑपरेटिंग सिस्टम की बात करेंगे, दोनों ही फ़ोन एंड्रॉयड 13 के अंदर वर्क करेंगे। कलर ओएस का सपोर्ट देखने को मिल जाएगा। ऑडियो जैक भी हमें देखने को मिल जाएगा 3.5 एम एम का। और बात करेंगे फ़ोन के प्राइस पॉइंट की तो oppo A59 के अंदर हमें दो वेरिएंट देखने को मिलेंगे, चार एक सौ अट्ठाईस वाला तेरह हज़ार नौ सौ नब्बे नौ और छः एक सौ अट्ठाईस वाला साढ़े पंद्रह हज़ार में देखने को मिलेगा। वहीं vivo के अंदर बात करेंगे तो यहाँ पर तीन वेरिएंट देखने को मिलेंगे, चार एक सौ अट्ठाईस आपको चौदह हज़ार में, छः एक सौ अट्ठाईस साढ़े पंद्रह हज़ार में और आठ एक सौ अट्ठाईस सत्रह हज़ार में देखने को मिल जाएंगे। तो बात करेंगे कौन सा फ़ोन बेटर है, तो यहाँ पर vivo के अंदर बात करेंगे तो जो बैक कैमरा है फिफ्टी मेगापिक्सल का देखने को मिल रहा है और oppo के अंदर तेरह मेगापिक्सल देखने को मिल रहा है। बाकी oppo के अंदर थोड़ा चार्जर फास्ट दिया गया है, थर्टी थ्री वाट, vivo के अंदर चार्जर हमें पंद्रह वाट का देखने को मिल जाता है। oppo के अंदर जो आवाज़ भी आएंगी इसकी वॉल्यूम ये तीन सौ परसेंट तक लाउड स्पीकर है, vivo के अंदर हंड्रेड परसेंट आपको देखने को मिलेंगी। अगर आपको फास्ट चार्जिंग चाहिए तो आप oppo की तरफ जाइए और आपको एक अच्छा कैमरा चाहिए तो आप vivo की तरफ जाइए। तो यही थे मेरे कुछ हॉनेस्ट ओपिनियन। मिलते हैं इसी तरह के कुछ नेक्स्ट वीडियो के साथ।